अगर आपके पास है OPPO A5 या A9 2020 स्मार्टफोन इस वीडियो के साथ एंड तक बने रहना विकॉज आप लोगों के लिए एक नए अपडेट आज रोल आउट हो गया है जैसे कि आप सुभी को पता है अट दरेट कलरोईस ग्लोबल के ओफिशियल ट्विटर हैंडल पर एक पोस्ट किया गया था जो कि 29 में को पोस्ट किया था एंड जुलाई 1 को इसको थोड़ा सा अपडेट किया था अब इस पोस्ट में ऐसा क्या खास था तो ये जो पोस्ट है ना वो एक्च्वल में लेकर आता था जुलाई 2020 का रोड मैप जो की कलरोई 7 प्लस एंडरोई 10 ओफिशियल वर्जिन का रोड मैप है अब इसमें काफी सारी चीज़े हमें डिस्क्लोज हो चुकी थी जैसे कि भाई 10 ओ जुलाई को R15 का अपडेट आने वाला है 24 ओ जुलाई को 15 का अपडेट आने वाला है 28 जुलाई को R15 प्रो का आने वाला है अब ये तो नॉर्मल चीज़ है लेकिन इसमें कई सारे मॉडल के ऊपर ongoing लिखा हुआ था एंड कई सारे models का date disclose नहीं हुआ था जिसमें कि Find X Series A9 A5 2020 यह सारे devices आते हैं तो अब main चीज क्या है कि कई टाइम से जो batches updates है वो start होते जा रहे हैं उसको rollout करता जा रहा है धीरे धीरे ओपो अपने devices में धीरे धीरे वो update डालता जा रहा है ऐसे ही मैं OPPO A5 and A9 2020 devices में काफी टाइम से जो है C.65 और C.66 के updates के around 2-3 batch आ चुके हैं और आज ही उसका एक नए batch जो है वो release किया गया है अब इस batch में ऐसा क्या खास है तो आपको बता दू कि इस नए batch में आपको C.66 का एक नए अपडेट देखने मिल जाता है जो की ColorOS 7 plus Android 10 का official version update है अब इस update का size है around 2.5 GB अगर आपने already trial version कर चुका है तो यह आपको around 700-800 MB के बीच का पड़ेगा अब इस update में कुछ features हैं जो की ColorOS 7 trial version में आपको देखने मिल गयते अब अगर आपने अभी तक official version update का एक भी batch नहीं लिया है तो आपको surely this update को करना है और अगर आपने अभी तक trial version भी नहीं किया है तो अगर आप Android 10 का मज़ा लेना चाहते हो तो आपको इस update को कर लेना है अगर आप चाहते हो आप 6 पर ही रहो तो आप 6 पर भी रह सकते हो अब इस update में कुछ bugs भी हमें देखने मिल जाते हैं जिसमें majorly आपको battery और heating issues जैसे bugs देखने मिलेंगे और जो PUBG lag वगरा है वो थोड़े बहुत ऐसे bugs आपको देखने इसमें मिल जाते हैं वागी main चीज यह है कि यह update अपने साथ में जुल चीज लेकर आता है वो काफी जादा similar है trial version से बट यह official version का update है और जो भी अभी तक कर नहीं पाया था पुछले batches में सो वो इस batch में कर सकता है आपको simply जाने अपने settings में वहाँ पर जाने software updates के option में जहाँ पर आपको देखने मिलेगा trial version का plan जो की upper right corner पर एक छोटे से settings icon के अंदर होगा और वहाँ पर आपको कर लेना है apply करने के time पर अपना contact number आपको डालना होता है तो ध्यान रखें अपने contact number में plus अपने country का code लगा दीजे अब हमारी telegram को join कर लिए जल्दी फटाफट लिंक आपको मिल जाएगा description box में क्योंकि हम लोग अपने telegram पर सबसे पहले inform करते हैं अगर कोई भी batch आता है तो बाकि हम लोग WhatsApp ग्रोब अगरा थोड़े time में बंद करने वाले इसलिए जल्दी ताकि आने वाले वीडियो को notifications आपको मिल जाए जैसे हम वो कोई वीडियो अप्लोड करते हैं बाकि that's it for today's video guys I'll meet you in the next one तब तके लिए जैहिंद वन दे मत्रम